हेलो दोस्तों, मैं Divya और divya ki duniya आपका स्वागत है। Welcome back to the channel. I hope सब अच्छे होंगे, आप सबकी दुआओं से हम लोग भी ठीक हैं। तो यहाँ पे मैं 6 month plus baby food की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे ये मूंग दाल है, तो इसको मैंने ओवरनाइट सोप करके रखा था, मतलब भिगो कर रख दिया था। और यहाँ पे मैंने इसको कुकर में डाल दिया है और थोड़ी सी मतलब एक चुटकी में हींग डाल दूँगी और नमक और कुछ भी नहीं डालना है, क्योंकि जैसे आपका बच्चा एक साल से छोटा है तो उस, उनको नमक नहीं देना चाहिए। तो मैंने बस ऐसे ही लगा दिया है कुकर का ढक्कन और बस दो तीन सीटी लगा लूँगी मैं, क्योंकि मैंने रात में भिगाया था ना, तो ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है उसको सीटी लगाने की। तो यहाँ पे देखिए ये बन गई है मेरी दाल। तो ये कुछ इस टाइप की, अब मैं इसको थोड़ा सा मैश कर दूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैं अनवी को दाल खिला रही हूँ, देखिए काफ़ी इंजॉय करके खाती है। और आप लोग भी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी। काफ़ी क्विक रहती है, बहुत इजी रहती है, मतलब हेल्दी भी रहती है। सिर्फ बच्चे को दाल का पानी ही नहीं पिलाना चाहिए, क्योंकि उसमें उतना मतलब एनर्जी नहीं रहती बच-, बच्चों को, तो दाल भी खिलाना चाहिए। इससे क्या होता है, बच्चे च्यू करना सीख जाते हैं, चबाना सीख जाते हैं थोड़ा थोड़ा, एकदम प्यूरी टाइप का भी नहीं खिलाना चाहिए। और ये मतलब यहाँ पे वो मुंह गंदा कर रही थी ना कपड़े वगैरह, तो मैं उसको ऐसे बांध देती हूँ जैसे बिप रहता है ना, तो मैंने इसको देसी जुगाड़ करके एक हैंकी बड़ा सा था वो बांध दिया है, तो वो करके खिला रही हूँ, क्योंकि कपड़े काफ़ी मैं गंदे कर लेती है वो। और अब मैं दूसरी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ Apple प्योरी। Apple प्योरी बनाने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता। मैंने Apple को छोटे छोटे स्लाइस में कट कर लिया है और यहाँ पे मैंने पानी रख दिया है ग-, गर्म होने के लिए, और ये छन्नी रख दी है जिसमें मैं का स्टीम करूँगी। आप लोगों के पास स्टीमर है तो इसका यूज़ कर लीजिए, मेरे पास अभी नहीं था। तो वैसे मतलब लोकल मार्केट से स्टील की छलनी मिल जाती है, जो पहले करते थे ना पहले के लोग यूज़, तो वो आ जाती ईजिली अगर आप लोग ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते तो। तो यहाँ पे मैं अभी इससे ही काम चला रही हूँ। ये देखिए छोटे छोटे स्लाइस करके मैंने ऊपर का छिलका निकाल के रख दिया है Apple को। तो इस, इस तरीके से ये भाप में ऐसे ही पक जाएंगे। बॉयल मतलब कोई कोई बॉयल करके बनाता है, लेकिन मैं ऐसे ही स्टीम करके ही बनाती हूँ, क्योंकि उसमें उसके जो अपन बॉयल करते हैं ना सारे पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं, उतना ज़्यादा हेल्दी नहीं रहता। स्टीम करके बनाना हेल्दी रहता है। मैं तो यही प्रेफर करूँगी कि स्टीम करके बनाइए। और यहाँ पे मैं स्टीम कर देती हूँ। ये देखिए भाप आने लगी है और ये थोड़े थोड़े पक रहे हैं, आप लोग देख पा रहे हैं कलर चेंज हो गया। मैं थोड़ा इसको ढक दूँगी और ढक के पकाऊंगी। प-, बस पाँच छः मिनट में पक जाता है आसानी से। और थोड़ा और ज़्यादा पकाना है आपको तो और ज़्यादा पका लीजिए। और ये देखिए मैं दिखाती हूँ पक गया है, तो कलर चेंज हो गया है, आप लोग भी देख पा रहे हैं। और अब मैं ये अदरक वाला ग्रेटर रहता है ना छोटा सा, इससे ग्रेट कर लेती हूँ।
और ग्रेट करके मतलब ऐसे ही इसको ग्रेट कर लेती हूँ अच्छे से और काफ़ी अच्छे से हो जाता है। आप लोग चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर से भी ग्रेट कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसे ईजी लगता है और काफ़ी क्विक भी हो जाता है, मेरा टाइम भी बच जाता है। तो मैं इसी तरीके से बना, बनाती हूँ और आप लोगों को अच्छी लगती है मेरी ये वीडियो तो कमेंट करके बताना। आप लोग चाहें तो मैं जो मतलब बनाना प्योरी बनाती हूँ ना वो भी शेयर करूँगी, आप लोग कमेंट करके बताना अच्छी लगती है तो। और यहाँ पे मेरी प्योरी बन गई थी Apple और मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। आप लोग अपने बच्चों के हिसाब पानी ऐड कर देना, वो जिस भी मतलब जितनी जितना पतला गाढ़ा खाते हो उसके अकॉर्डिंग कर देना। तो यहाँ पे अनवी तो मतलब इससे थोड़ा सा मतलब वाटरी टाइप का ही खाती है, ज़्यादा थिक नहीं खा पाती वो, उसको गले में अटक जाता है। तो मैं उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ और पानी भी बॉयल मतलब जो बॉयल करके जो पिलाते हैं ना, वही पानी मैं बॉयल करके रख लेती हूँ एक साथ ही। तो वही मैंने कर दिया है ऐड, इसको बॉयल कर लिया था और ठंडा करके फिर ऐड कर देती हूँ और इतना ही इनफ है, मतलब इसी कंसिस्टेंसी में खिलाती हूँ मैं उसको। और ये देखिए यहाँ पे बन के तैयार है Apple प्यूरी। और अब मैं आपको अनवी को खिला के दिखाती हूँ कि वो मतलब कितना एंजॉय करती है खाते टाइम, उसको कितना मज़ा आता है। काफ़ी एंजॉय करती है वो खाते टाइम। ये देखिए ये खा रही है और काफ़ी मस्ती भी करती है खाते खाते। तो मैं बस खिला लेती हूँ और आप लोग भी मतलब बना सकते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए। तो मतलब यहीं तक की थी मेरी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आता है तो बताइए, एक लाइक तो कर ही दीजिए ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि मेरी वीडियो लोगों को पसंद आ रही है तो मुझे बनाने में थोड़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे ये देखिए अनवी को खिला देती हूँ मैं, क्योंकि वो इधर उधर भाग रही थी ना तो मैं उसको गोद में रख के खिला देती हूँ। बनाना उतना डिफ़िकल्ट नहीं है जितना कि उसको खिलाना रहता है। वैसे उसको मतलब खाती तो है वो, काफ़ी इंजॉय करके खाती है, लेकिन वो बहुत चंचल है तो इधर उधर घूम घूम के उसको ऐसे खिलाना रहता है। आप लोग बताना कमेंट करके आप लोगों के बच्चे किस तरीके से खाते हैं। अनवी को तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है, अभी औनित को भी ऐसे ही मतलब उसको बोल बोल के खाना पड़ता है, उन्हें थोड़ा और ले लो। तो बस यहीं तक की थी मेरी video. Thank you for watching.